जिन लोगों ने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहें। ये आपका part 4 वीडियो है इस चैप्टर का। part 4 वीडियो में अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। ठीक है, तो इसके लिए दो कंडीशन है, दोनों को देख लेते हैं। पहला है कि जब वस्तु अनंत पर स्थित हो, ठीक है, तो जब वस्तु अनंत पर स्थित होगा तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा इसको देखते हैं। चलिए, तो हमें इसमें उत्तल दर्पण चाहिए। चलिए, तो ये आपका उत्तल दर्पण हो जाएगा, अंदर से कलई कर दिए तो चलिए ये इसका ध्रुव हुआ, यहाँ ये फोकस हो जाएगा और ये आपका वक्रता केंद्र हो जाएगा। पहला हम लोग लेते हैं क्या कि जब अनंत पर स्थित है, यानी कहीं दूर स्थित है अनंत पे, तो यहाँ पे आ रहा है, टकरा रहा है, तो कहाँ चल जाएगा, मुड़ जाएगा ना इधर। चलिए इधर चल जाएगा। दूसरा किरण, इसी तरह का एक किरण लेते हैं, ये ये परावर्तन के बाद इधर चला जाएगा ना, ठीक है। चलिए, यानी कि ये किरण ऐसे आया और ऐसे चला गया, लेकिन इसका आभासी जो होगा फोकस से जाएगा ना, ये आपको पहले ही बता चुके हैं, आभासी जो होता है फोकस ऐसे जाएगा, ठीक है। चलिए, जाता हुआ प्रतीत होगा, है ना। चलिए, दूसरा चीज़ ये भी इधर जा रहा है तो ये दर्पण से परावर्तन के बाद इधर भी चला जाएगा ना, लेकिन ये इसका आभासी जो होगा यहाँ फोकस पे इस तरह से जाएगा, यानी प्रतिबिंब यहाँ बनेगा। तो पहला क्या होगा कि प्रतिबिंब प्रतिबिंब आभासी होगा, आभासी तथा सीधा होगा, क्योंकि दाहिने तरफ बन रहा है, आपको बताए थे ना, तथा सीधा होगा, ठीक। चलिए, आभासी तथा सीधा होगा। दूसरा बात आता है, दूसरा प्रतिबिंब प्रतिबिंब वस्तु से वस्तु से बहुत छोटा होगा, बहुत छोटा होगा, बहुत छोटा होगा, ठीक है। तीसरा कंडीशन क्या हो जाएगा इसका, तीसरा कंडीशन क्या हो जाएगा कि प्रतिबिंब प्रतिबिंब फोकस पर बनेगा, प्रतिबिंब एफ पर बनेगा, ठीक है, फोकस पर बन रहा है ना। चलिए समझ गए। चलते हैं दूसरा कंडीशन देखते हैं इसका, जब वस्तु अनंत और ध्रुव के बीच स्थित हो, ठीक है। चलिए, तो अनंत और ध्रुव के बीच स्थित होगा तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा। चलिए, तो हम लोग सबसे पहले एक उत्तल दर्पण ले लेते हैं। ये आपका उत्तल दर्पण हो गया, ठीक है, इधर से कलई कर दी एक तरफ से, ये पी हो गया, ये एफ हो गया और ये सी हो गया। चलिए, वस्तु कहीं इधर स्थित है अनंत और ध्रुव के बीच, मान लीजिए यहाँ पे वस्तु है, ठीक है, अनंत और ध्रुव के बीच में कहीं पे भी वस्तु दिखा सकते हैं ना, तो ये आपकी वस्तु हो गई। चलिए, ये आपकी वस्तु हो गई।
ठीक है, चलिए आपकी वस्तु हो गई। अब देखिए क्या हो रहा है, यहाँ से आपतित किरण ऐसे जाएगी ना, टकराएगी और टकरा कर क्या होगी, ये इस दिशा में चली जाएगी, लेकिन इसका आभासी फोकस से जाएगा ना, यानी कि ये आपका वस्तु था ए बी, ये किरण आई, ये इधर परावर्तित होगी, लेकिन इसका आभासी जो होगा यहाँ से फोकस से होकर इस तरह से जाएगा। ठीक है, चलिए दूसरा हम लोग ले जाते हैं। अगर हम लोग ले गए वक्रता केंद्र के दिशा में, सी के दिशा में, यहाँ से देखिए यहाँ से सी के दिशा में ले जाइएगा तो किरण इस प्रकार से कुछ जाएगी इधर, है ना, इस तरह से जाएगी ना। चलिए जब इस तरह से जाएगी तो क्या होगी, तो ये अपने पुनः मार्ग में वापस लौट जाएगी है, इधर से आई है तो इधर ही वापस लौट जाएगी, लेकिन इसका आभासी जो होगा वो कहाँ से जाएगा, ऐसे जाएगा ना, प्रधान अक्ष वक्रता केंद्र के दिशा में। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे प्रतिबिंब बना ना, यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे को यहाँ प्रतिच्छेद किए, यानी यहाँ प्रतिबिंब बना ए डैश बी डैश। ठीक है, यहाँ प्रतिबिंब बना। तो पहला कंडीशन होगा कि प्रतिबिंब, प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा होगा, देख रहे हैं ना, प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा होगा, तथा सीधा होगा। ठीक है, आभासी तथा सीधा होगा। दूसरा, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब वस्तु से छोटा होगा, वस्तु से छोटा होगा, छोटा होगा। ठीक है, तीसरा कंडीशन क्या हो जाएगा कि प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब इसके बीच रहना है तो ध्रुव तथा मतलब पी तथा एफ के बीच, ध्रुव तथा फोकस के बीच, तथा है ये आपका फोकस के बीच होगा। चलिए समझ गए। तो ये दो दोनों स्थिति में देखें कि यहाँ प्रतिबिंब जो बन रहा है आभासी और सीधा ही बन रहा है, यानी कि उत्तल दर्पण में जो है प्रतिबिंब हमेशा आभासी और सीधा ही बनता है, चाहे वस्तु कहीं पर भी आप रखिए। ठीक है, दूसरा चीज, अवतल दर्पण में दो कंडीशन थे। एक पहले कंडीशन में जब ध्रुव और फोकस के बीच में रख रहे थे, याद है ना, जब यहाँ पे ये एफ है और पी है, इसके बीच में जब वस्तु रख रहे थे तो इसी का प्रतिबिंब आभासी और सीधा हो रहा था। बाकी अन्य कंडीशन में क्या था, वास्तविक और उल्टा था। ठीक है, तो इस बात को आप याद रखेंगे। अब चलिए इसमें हम लोग इसके चिन्ह परिपाटी के बारे में जानते हैं। चिन्ह परिपाटी का हम लोग न्यूमेरिकल बनाने में बहुत ज़्यादा उसका वहीं पे प्रयोग है, उसको देखते हैं। उसको देखने से पहले हम लोग एक काम करते हैं, इसका उपयोग देख लेते हैं। उत्तल दर्पण का क्या उपयोग होता है। उत्तल दर्पण के उपयोग की बात करें तो स्कूटर देखते हैं, मोटर गाड़ी, बस आदि जो उत्तल दर्पण के साइड मिरर में उपयोग होते हैं। ठीक है, आप उत्तल दर्पण ही उपयोग होता है साइड मिरर में, है ना।
पीछे आईने के रूप में जो होता है ना, वो जैसे आप, आप बाइक में भी देखते हैं ना, गाड़ी में भी आपके साइकिल बाइक में, वो उत्तल दर्पण ही होता है। इस इसलिए होता है क्योंकि आपको इसमें देखे कि वस्तु कहीं भी स्थित हो, दर्पण से किसी भी बिंदु पर स्थित हो, उसे प्रतिबिंब क्या होगा, तो आभासी और सीधा ही प्रतीत नजर आएगा, यानी कि इसलिए उसका यूज करते हैं हम लोग साइड मिरर में, इसीलिए यूज करते हैं। और वहाँ प्रतिबिंब जो होगा वस्तु से छोटा होगा, प्रतिबिंब जो होगा वस्तु से छोटा बनेगा, इसलिए आपको उस आईने में सब कुछ दिख जाता है। साइड मिरर जो लगा होता है ना, तो इसमें क्या होता है कि पीछे का सब कुछ दिख पाता है आसानी से, क्योंकि उससे प्रतिबिंब को छोटा कर देता है। और दूसरा चीज़ क्या करता है कि कहीं पे भी हो, पीछे आपके गाड़ी हो या कुछ भी हो, कहीं कितनी भी दूरी पर स्थित हो, चाहे कितना भी नज़दीक स्थित हो, उसका प्रतिबिंब वो आभासी और सीधा ही देगा। इसी नेचर के कारण उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। चलिए अब इसके चिन्ह परिपाटी के बारे में देखते हैं। तो चिन्ह परिपाटी यानी साइन कन्वेंशन, साइन कन्वेंशन की बात करें ना, तो ये आप अगर इसमें क्वेश्चन बनाएंगे लोग न्यूमेरिकल, उसमें इसका प्रयोग करना होगा, ठीक है। एक्चुअल में क्या होगा कि जब न्यूमेरिकल बनाएंगे तो उसमें इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को हम लोग देखते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग अवतल दर्पण का देख लेते हैं। चलिए, ये आपका एक अवतल दर्पण हो गया, ठीक है, अवतल दर्पण हो गया। देखिए अवतल दर्पण में यह होता है एफ पी, यहाँ एफ, ध्रुव, फोकस और वक्रता केंद्र, समझे। तो अभी जो एक चीज़ यहाँ समझ लें थोड़ा ध्यान से कि दर्पण कोई भी अवतल हो या उत्तल जो भी हो, ये पी हो गया, यहाँ मान लीजिए ये एफ है और ये सी है, कोई भी दर्पण हो, मान लीजिए जो वस्तु कहीं रख रहे हैं, कभी मान लीजिए यहाँ वस्तु रख रहे थे, कभी यहाँ, यहाँ जहाँ भी रख रहे हैं, तो वस्तु से ध्रुव के बीच की जो दूरी होती है वो वस्तु दूरी होती है। क्या होती है? वस्तु दूरी होती है, वस्तु दूरी होती है, इसको याद रखेंगे, वस्तु दूरी है, ठीक है। वस्तु यहाँ लिख देते हैं वस्तु दूरी, ठीक है। और वस्तु दूरी को हम लोग यू से सूचित करते हैं, यू से, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से। और मान लीजिए इसका प्रतिबिंब जो है, यहाँ प्रतिबिंब मान लीजिए इसका प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है, तो प्रतिबिंब से ध्रुव के बीच की दूरी प्रतिबिंब दूरी, यानी इसे भी से सूचित करते हैं, इसको क्या कहते हैं? प्रतिबिंब दूरी। तो ये याद रखेंगे, प्रतिबिंब दूरी, ठीक है। तो वस्तु से ध्रुव के बीच की दूरी वस्तु दूरी, जिसे यू से सूचित करते हैं, और प्रतिबिंब से ध्रुव के बीच की दूरी प्रतिबिंब दूरी, जिसे भी से सूचित किया जाता है। और एफ से ध्रुव के बीच की दूरी फोकस दूरी, जिसे आप पहले ही पढ़ चुके हैं, ये फोकस दूरी होता है, ठीक है। चलिए अब देखिए वैसे ही वस्तु ऊंचाई यानी ये वाली वस्तु ऊंचाई हो जाएगी और ये वाली प्रतिबिंब ऊंचाई हो जाएगी, क्लियर है ना। तो इतना तो आपको पता ही है पहले से। चलिए, तो वस्तु दूरी याद रखेंगे और प्रतिबिंब दूरी भी आप याद रखेंगे। चलिए ठीक है, इसमें भी अब बताना है इसलिए पहले आपको बता दिए। चलिए हम लोग क्या करते हैं कि इसको अक्ष मान लेते हैं, इसको एक्स अक्ष मानते हैं और यहाँ पे एक वाई अक्ष की रचना करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये दो अक्ष मान के इसमें समझेंगे, ये एक्स अक्ष हो गया ये एक्स और इधर ये आपका एक्स डैश, ये वाई और ये वाई डैश। जहाँ पे डैश लगा रहे हैं ना, इसका मतलब वो निगेटिव को सूचित कर रहा है। ये माइनस में है, ये माइनस में है, ये प्लस में है और ये प्लस में है। अब देखिए अवतल दर्पण में वस्तु आप इधर ही एक्स डैश की तरफ ही ना रखते हैं, कभी यहाँ रखे थे, यहाँ रखे थे, यहाँ रखे थे, अवतल था या उत्तल था, एक्स डैश की तरफ ही रखेंगे, है ना। तो इस तरफ रखते हैं, मान लीजिए वस्तु यहाँ रखते हैं, तो यानी कि आपको यहाँ से पता चल गया कि अवतल दर्पण में वस्तु दूरी, वस्तु दूरी यानी कि यू जो होता है किसमें होता है, माइनस का होता है, एक्स डैश माइनस का ना होता है। चलिए दूसरा फोकस दूरी, फोकस दूरी, तो फोकस दूरी की बात करें तो फोकस दूरी को हम लोग पता है फोकल लेंथ कहते हैं और इसको एफ छोटा एफ से सूचित करते हैं ना। चलिए फोकस दूरी यही ना होगा, यहाँ से यहाँ तक की, और वस्तु दूरी ये है, ठीक है। तो फोकस भी कहाँ स्थित होता है, तो एक्स डैश की तरफ होता है, यानी ये भी माइनस में। यानी आप याद रखेंगे कि अवतल दर्पण में यू और एफ माइनस का होता है, यानी वस्तु दूरी और फोकस दूरी माइनस का होता है, ठीक है। अगर वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या की बात करें, वक्रता त्रिज्या, तो वक्रता त्रिज्या भी होता है इसमें माइनस का, यानी आर भी किसमें होता है, माइनस का ही होता है, क्योंकि ये सी से और यहाँ ध्रुव के बीच की दूरी है ना वक्रता त्रिज्या है, वक्रता केंद्र से ध्रुव के बीच की दूरी वक्रता त्रिज्या होती है, तो ये भी इधर ही है, इसलिए माइनस का, ठीक। अब देखिए इसमें प्रति अगर वस्तु ऊंचाई की बात करें, वस्तु ऊंचाई, तो वस्तु ऊंचाई जो है, है ना, वस्तु ऊंचाई यानी height of object H O, ये वस्तु ऊंचाई यही ना है, चलिए ये हाइट एच ओ है, तो वस्तु ऊंचाई जो होगी ऊपर की तरफ, ये ऊपर की तरफ है यानी वाई के तरफ है, तो वाई पॉजिटिव होता है ना, प्लस में होता है, ठीक है। चलिए उसी तरह अगर हम देखें तो इसमें दो कंडीशन था कि इसमें वास्तविक और उल्टा भी प्रतिबिंब बन जा रहा था और आभासी और सीधा भी, तो दोनों देखना होगा कि प्र, अगर प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा हो गया, वास्तविक तथा उल्टा होने पर, ठीक है, वास्तविक तथा उल्टा होने पर क्या होगा, प्रतिबिंब अगर वास्तविक और उल्टा हो जाएगा, प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होगा तो प्रतिबिंब अगर वास्तविक और उल्टा होगा तो इसी तरफ यहीं इधर कहीं बनेगा, है ना, तो इधर के तरफ बनेगा वास्तविक और उल्टा होने का मतलब, तो इसमें क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब दूरी, प्रतिबिंब दूरी यानी कि भी जो होगा माइनस का होगा, क्योंकि इधर ही बनेगा। प्रतिबिंब ऊंचाई, प्रतिबिंब ऊंचाई, प्रतिबिंब ऊंचाई यानी कि आपका H I height of image जो होगा वो भी माइनस का ही होगा। तो देखना सब कुछ माइनस में है, बस प्रति वस्तु ऊंचाई को छोड़कर, ठीक है।
है ना, वास्तविक और उल्टा बनने पे। और अगर आभासी तथा सीधा बन गया, आभासी तथा सीधा बनने पे क्या होगा, आभासी तथा सीधा बनने पे देखते हैं क्या होगा, ठीक है। तो आभासी और सीधा बनेगा तो प्रतिबिंब, प्रतिबिंब दूरी की बात करेंगे, प्रतिबिंब दूरी की यानी कि भी की, तो प्रतिबिंब दूरी अगर बात करेंगे तो प्रतिबिंब इधर ना बनता है आभासी और सीधा होने पे, एक ही कंडीशन में बन रहा था जब वस्तु ध्रुव और फोकस के बीच थी, तो यहाँ प्रतिबिंब बन रहा था ना इधर पीछे की तरफ, तो प्रतिबिंब पीछे की तरफ बनेगा तो यानी एक्स पे बनेगा, यानी पॉजिटिव हो जाएगा प्लस का, और प्रतिबिंब ऊंचाई भी प्लस का ही होगा, ऊपर वाई की तरफ है ना, प्रतिबिंब ऊंचाई भी प्लस का ही होगा, हाइट ऑफ इमेज भी प्लस का होगा। क्लियर है। चलिए अब इसी तरह हम लोग अवतल का हो गया, अब उत्तल का देखते हैं। तो एक उत्तल दर्पण की रचना करते हैं। चलिए ये आपका उत्तल दर्पण हो जाएगा, यहाँ इस तरह से ना होगा। चलिए अंदर से छायांकित हो गया, अंदर से रंग दिए, इसका कलई कर दिए पी एफ सी। चलिए अब देखिए इसमें वस्तु इधर ही ना रखते हैं, इधर ही ना रखते हैं, तो अवतल में भी, ये अवतल दर्पण है ना, तो अवतल दर्पण में भी वस्तु दूरी जो होगा, वस्तु सॉरी वस्तु दूरी होगा, है ना, यानी कि यू जो होगा माइनस का ही होगा, यानी अवतल हो या उत्तल हो दोनों में वस्तु दूरी माइनस का ही होता है, ठीक है। फोकस दूरी, फोकस दूरी, तो फोकस से जो ध्रुव के बीच की दूरी होती है वही ना फोकस दूरी होती है, तो यही ना है फोकस दूरी, तो ये तो दाहिने तरफ है। अच्छा चलिए इसमें वो नहीं दिखाया, सॉरी, इसको दिखा देते हैं एक्स, एक्स डैश, और यहाँ पे एक खींचना होगा वाई, वाई डैश, ध्यान नहीं दिया इस पर, वाई और ये वाई डैश, देख रहे हैं ना, तो इधर है एक्स के तरफ है, ये पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि वस्तु दूरी माइनस का और फोकस दूरी प्लस का, ठीक है। अब देखिए इसमें पता है कि प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनना है, आभासी और सीधा बनना है, यानी प्रतिबिंब हमेशा इधर के तरफ ही बनना है, इधर ही बनना है, इधर बने, इधर कहीं भी बने, इधर ही बनना है, ठीक है। तो प्रतिबिंब जब इधर बनेगा यानी कि हमेशा प्रतिबिंब कैसा बनेगा, तो आभासी और सीधा बनेगा। तो प्रतिबिंब दूरी की बात करें, प्रतिबिंब दूरी की, तो प्रतिबिंब दूरी जो होता है यानी भी जो होता है प्लस का होता है इसमें, ठीक है। और प्रतिबिंब ऊंचाई और वस्तु ऊंचाई, प्रतिबिंब ऊंचाई है ना, यानी H I height of image भी प्लस का होगा, और प्रतिबिंब हो गया, और वस्तु ऊंचाई भी प्लस का ही होता है। वस्तु ऊंचाई तो हमेशा सबके लिए प्लस का ही होगा, क्योंकि ऊपर की तरफ रखते हैं ना, वस्तु ऊंचाई H O positive. Clear हो गया। तो इसमें आभासी और सीधा ही सिर्फ होगा, वास्तविक और उल्टा का कंडीशन ही नहीं है, इसलिए हम लोग यही लिखेंगे, इसमें कोई कंडीशन अलग से नहीं लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब दर्पण सूत्र के बारे में देखते हैं। दर्पण सूत्र यानी मिरर फॉर्मूला क्या होता है। तो गोलीय दर्पण के लिए वस्तु दूरी u, प्रतिबिंब दूरी v और फोकस दूरी f के बीच के संबंध को एक सूत्र द्वारा बताया जाता है, जिसे दर्पण सूत्र यानी मिरर फॉर्मूला करते हैं। और वो फॉर्मूला होता है one by V plus one by U equal to one by F, ठीक है, वन बाई एफ। तो ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, one by V plus one by U equal to one by F, यानी कि वी आपका होता है प्रतिबिंब दूरी, यू होता है वस्तु दूरी, है ना, और एफ होता है फोकस दूरी। क्लियर है। चलिए तो अब इसको साबित करके देखते हैं, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले साबित करने के लिए हमें एक लेना होगा दर्पण। तो हम एक मान लेते हैं अवतल दर्पण को लेकर इसको साबित करते हैं। अवतल ले अवतल दोनों भी ले सकते हैं। चलिए ये आपका एक अवतल दर्पण हम बना दे रहे हैं। चलिए तो ये आपका एक अवतल दर्पण हो गया, ठीक है। अब हम लोग एक कोई भी आरेख ले लेते हैं, हम लोग कोई भी एक आरेख ले सकते हैं, ठीक है। आप छह कंडीशन इसमें देखे थे ना, छह में से कोई भी एक लेके बना सकते हैं। तो सरल होगा, आप इसमें से जब वस्तु कहाँ स्थित हो तो यहाँ, यानी कि अनंत और वक्रता केंद्र के बीच स्थित हो, तब इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा उसको बना देते हैं, ठीक है। चलिए तो ये है ना, ये ऐसे जाकर टकराएगी, ठीक है, और ये यहाँ से होकर जाएगी ना फोकस से। चलिए ठीक, तो इसको दिखा देते हैं कि ये आपकी वस्तु थी ए बी, ठीक है, ये आपकी वस्तु हो गई, ऐसे टकराया और ये ऐसे चला गया, ठीक है। दूसरी किरण ले लेते हैं फोकस के दिशा में, ठीक है, यहाँ से ऐसे, ठीक है, और ये परावर्तन के बाद कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी ना। चलिए ठीक, चलिए यानी कि प्रतिबिंब जो होगा आपका यहाँ पे बन रहा है, प्रतिबिंब यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। इस प्रतिबिंब का नाम देते हैं A, sorry A dash B dash, ठीक है। तो ये आपका ए डैश हो गया, ठीक है, और ये आपका बी डैश हो गया, ठीक है। चलिए यानी कि यहाँ से यहाँ ए बी से यहाँ तक की दूरी है वस्तु दूरी यू, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी है प्रतिबिंब दूरी भी, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी है फोकस दूरी एफ, ठीक है, क्लियर है। अब चलिए यहाँ पे कुछ बिंदु ले लेते हैं, इसको मान लेते हैं आर और इसको मान लेते हैं एस, ठीक है। अब चलिए इसको साबित करते हैं। इसमें ध्यान रखेंगे एक्चुअल में ये जो है आपका, ये जो है ना पी पी एस, ये पी एस, ये समांतर होगा ए डैश बी डैश के। ये लगभग ऐसे ये थोड़ा कर्व हम ले गए हैं, लेकिन कर्व होता नहीं है, कर्व हल्का कर्व होता है, ठीक है। तो ये लगभग समांतर होता है और ये ए बी भी समांतर होगा यहाँ पे पी आर के, ठीक है। और ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी इस दूरी के बराबर भी होगा, ठीक है। तो यहाँ समरूपता के प्रयोग से इसे साबित किया जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे तो त्रिभुज ए बी और एफ समरूप कर देंगे त्रिभुज एस एफ पी के। तो ये आप जानते हैं कैसे समरूप किया जाता है। ए बी एफ समरूप हो जाएगा त्रिभुज S P S F P के, इसके ये वाला और ये वाला समरूप होगा। कैसे होगा? तो ये एंगल एंगल से हो जाएगा। मैथ्स में आपको पढ़ा चुके हैं ये चीज़, है ना, आप जानते ही होंगे। चलिए इसको कैसे समरूप किया है, तो ये देखिए ये कोण इस कोण के बराबर दिखा दिए तो एंगल एंगल समरूपता से ये बराबर हो गया। और दूसरा हो गया, है ना, दूसरा अगर हम मान लें तो यहाँ भी लंब है, है ना, और ये भी लगभग लंब होता है यहाँ पे, ठीक है। तो 90 90 भी हो जाता है, दो कोण बराबर हो गया तो हो गया कि नहीं समरूप। यहाँ लिख भी सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये क्यों हो रहा है, या फिर आप समझ ही गए, उतना लिखना नहीं है, समझ गए यहाँ से। ये कोण बराबर होगा एक कैसे, शीर्षाभिमुख कोण से, है ना। तो यहाँ लिख देते हैं, चलिए हम लिख ही देते हैं, एंगल ए एफ बी बराबर होगा एंगल इसके एस एफ पी के, एस एफ पी के वर्टिकली अपोजिट एंगल, शीर्षाभिमुख कोण। और दूसरा एंगल बी ए एफ बराबर होगा एंगल क्या हो जाएगा, एस पी एफ, प्रत्येक नब्बे है, ठीक है, लंब होने के कारण नब्बे हो रहा है, इसलिए ये समरूप हो गया। तो आपको पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, इसलिए ए बी, इसमें का ये ए बी हुआ तो इसमें का क्या हो जाएगा, इस त्रिभुज का, है ना। तो इस त्रिभुज की बात करें किसकी, एस एफ पी की, तो इसमें का कौन सा आएगा आपका, ये वाला ना, एस पी, समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं यहाँ पे। चलिए अब उसी तरह हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें दूसरा ले लेते हैं हम लोग ए एफ, ए एफ यहाँ से यहाँ, और क्या हो जाएगा दूसरा पी एफ, ये वाला होगा ना पी एफ, समझ गया। चलिए भुजा का अनुपात बराबर हो गया। चलिए ए बी की बात करेंगे तो ए बी वस्तु ऊंचाई है, है ना, वस्तु ऊंचाई एच ओ है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है, ये प्रतिबिंब ऊंचाई एच आई है, ठीक है, एच आई है। तो इसको एच ओ बटा एस पी, देखिए एस पी जो है ना, एस पी ये इसके समांतर और बराबर ही होगा, यानी कि इसको H A dash B dash यानी कि एच आई भी लिख सकते हैं। ए डैश बी डैश का मतलब एच आई भी इसको लिख सकते हैं, समझ गए ना। चलिए ए एफ, ए एफ की मान की बात करें, ए एफ ये ना है, तो टोटल है यू, और टोटल में से जब ये फोकस दूरी यानी यू में से अगर फोकस दूरी घटा देंगे तो एफ बच जाएगा ना, यानी ये हो जाएगा यू माइनस एफ बटा पी एफ की बात करें, पी एफ तो ये क्या है, एफ है, इसको समीकरण एक मान लेते हैं। उसी तरह दूसरा त्रिभुज समरूप करेंगे तो दूसरा त्रिभुज किसको लेते हैं कि त्रिभुज A dash B dash F, A dash B dash F ये किसके समरूप हो जाएगा, तो त्रिभुज एफ पी आर के, ये भी एंगल एंगल से हो जाएगा, ठीक है। तो ये समझ गया ना कैसे हो रहा है, ये भी एंगल एंगल से, ये और ये, ये एकांतर है ना शीर्षाभिमुख कोण से, और दूसरा ये लंब लंब हो जाएगा, 90 90 हो जाएगा, ठीक है, दोनों से हो गया। चलिए तो दो समरूप त्रिभुजों का संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है ना। चलिए तो इसमें क्या लेते हैं और इसमें क्या लेते हैं, तो इसमें हो गया A dash B dash, A dash B dash और इसका हो जाएगा ये वाला, है ना, क्या हो जाएगा पी आर, ठीक है। चलिए इसमें का संगत बी डैश एफ ले लेते हैं, बी डैश एफ, और इसके संगत भुजा इसमें क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पी एफ, समझ गए। चलिए पी एफ हो जाएगा। चलिए ए डैश बी डैश, तो ए डैश बी डैश क्या है आपका, एच आई है, A dash B dash height of image है ना। चलिए पी आर की बात करेंगे तो पी आर ये किसके बराबर होगा, ए बी के ना, तो ये क्या हो जाएगा एच ओ। चलिए B dash F, B dash F की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक ना, तो टोटल है आपका यहाँ से यहाँ भी, और भी में से अगर ये एफ घटा देंगे तो यही ना बचेगा, यानी ये हो जाएगा भी माइनस एफ। और बटा पी एफ की बात करेंगे तो पी एफ किधर है आपका, तो ये रहा यानी एफ। चलिए इसको पलट देते हैं, है ना, तो पलटिएगा तो अब आपका हो जाएगा ये एच ओ बटा एच आई बराबर एफ बटा भी माइनस एफ, समीकरण दो, समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से, चलिए एक तथा दो से क्या हो जाएगा, तो एच ओ बटा एच आई, एच ओ बटा एच आई दोनों है, यानी दोनों एक दूसरे के बराबर, यानी हो जाएगा यू माइनस एफ बटा एफ बराबर F by V minus F, ठीक है। चलिए अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए भी एफ में एफ से, तो ये हो जाएगा F square, F F F square, इसमें इसे करिएगा तो हो जाएगा U V minus U F minus, इसमें एफ में करेंगे V F plus F square. देखिए दोनों तरफ एफ स्क्वायर है, काट दीजिए, इन दोनों को इधर लाएंगे प्लस का हो जाएगा ना, समझ ना। चलिए तो यहाँ से ये प्लस में हो जाएगा, इधर आएगा, यानी U F plus V F बराबर यू भी, ठीक है, यू भी। तो इसमें से कॉमन है एफ, यहाँ हो जाएगा you plus भी बराबर, अच्छा इसको वन इंटू you भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। चलिए अब यू भी को इधर लाते हैं और एफ को उधर ले जाते हैं, यानी you plus भी बटा यू भी बराबर वन बटा एफ। अलग अलग कर दीजिए, यू बटा यू भी है ना, और भी बटा भी बटा यू भी, ठीक है। यहाँ भी से भी काटिए, वन आया ऊपर, यहाँ यू से यू काटिए, यहाँ से आ गया है ना, one by V plus one by U equal to one by F, आपका साबित हो गया, साबित हो गया ना, समझ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं इस चैप्टर में। अगले, अगला बात आता है आवर्धन का, यानी कि मैग्निफिकेशन क्या होता है। तो प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं। आवर्धन को एम से सूचित करते हैं, है ना। तो मान लीजिए किसी वस्तु की ऊंचाई एच है और प्रतिबिंब की ऊंचाई एच डैश है, है ना। तो गोलीय दर्पण के लिए आवर्धन यानी अवतल हो या अवतल हो, दोनों के लिए गोलीय दर्पण की बात करें तो एम बराबर क्या हो जाएगा, एच डैश बटा एच ओ, यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई। तो देखो इसको हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं कि एम बराबर यानी आवर्धन बराबर माइनस भी बटा यू भी हो सकता है, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। यदि अगर क्वेश्चन बनाने के क्रम में आवर्धन का मान आपका यानी एम का मान माइनस में आएगा, एम का मान अगर माइनस में आ जाएगा यानी आवर्धन माइनस में होगा, तो प्रतिबिंब आपका वास्तविक, वास्तविक तथा उल्टा होगा, याद रखेंगे, वास्तविक तथा उल्टा होगा। और एम का मान अगर प्लस में आ गया, एम का मान प्लस में आ गया तो प्रतिबिंब कैसा होगा, आभासी, आभासी तथा सीधा होगा, प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा होगा। तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है, समझ गए। और दूसरा चीज कि अगर आवर्धन का मान प्लस माइनस वन आया, प्लस माइनस वन यानी प्लस में भी वन आ जाए या माइनस में भी वन आए, ठीक है, तो यहाँ जो होगा प्रतिबिंब के बराबर होगा, प्रतिबिंब और वस्तु की ऊंचाई बराबर होगी, यानी प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर ही होगा, ठीक है, दोनों का आकार बराबर होगा, याद रखेंगे इस बात को, ठीक है। और इसमें आपको न्यूमेरिकल्स बनाने के लिए, न्यूमेरिकल्स तो वैसे सब आपको डले हुए हैं पहले से ही, आप उसको देख सकते हैं, क्वेश्चन आंसर भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखना होगा, जितने भी चिन्ह परिपाटी में आपको भी यू जो भी बताया है ना, सबका चिन्ह याद रखिएगा, तभी इसमें के न्यूमेरिकल्स को आप बना पाइएगा। तो इसके साथ ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And thanks for watching the video, और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।